आज मैंने बनाई मेरे बेटे के लिए एक ऐसी मज़ेदार सी tiffinRecipe जो उसे बहुत पसंद आई, तो सोचा क्यों ना इसे आपके साथ भी शेयर किया जाए ताकि आपके बच्चे भी सारा टिफ़िन फिनिश करके ही घर आएँ। तो सबसे पहले एक बोल में मैंने प्याज कट करके डाला है, एक टमाटर भी बारीक कट करके डाल दिया है। साथ ही मैंने इसमें डाल दिए हैं स्वीट कॉर्न और इसमें ना मैं डाल रही हूँ एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च और इसमें डाल देंगे थोड़ा सा शिमला मिर्च। अगर आपके पास स्वीट कॉर्न ना हो तो स्किप भी किए जा सकते हैं। थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया डाल दें। अब इसमें ना थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर डालें, थोड़ा सा नमक और साथ में इसमें डाल दीजिए आप थोड़ा सा चाट मसाला। अब आपको क्या करना है, इसमें डाल देना है थोड़ा सा चिली फ्लेक्स और थोड़ा सा ऑरिगेनो, जिससे ना पिज़्ज़ा वाला बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आए। इसमें मैं डाल रही हूँ एक चम्मच पिज़्ज़ा सॉस। अगर आपके पास ये ना हो तो आप केवल टमाटो सॉस डाल सकते हैं। एक चम्मच मैंने टमाटो सॉस डाल दिया है। बहुत अच्छी तरीके से ना सभी चीज़ों को मिक्स कर देना है और ये बहुत ही बढ़िया सी टॉपिंग हमारी तैयार हो चुकी है। नॉर्मली चपाती बनाने के लिए जो आप गेहूं के आटे का डो बनाते हैं ना, बस वही डो मैंने पहले से बना के रखा हुआ था और उसकी एक लोई बना ली है। और इसके ऊपर सूखा आटा डालेंगे और इसे हम बेलेंगे। देखिए इसे ना हमें थोड़ा सा मोटा रखना है, बहुत पतला इसे नहीं बेलना है। नॉर्मली जैसे आप चपाती बनाते हैं पतली पतली, वैसा नहीं बनाना, उससे थोड़ा सा मोटा बेलें। तो हमने इसे बेल लिया है और अब इसे ना आप अपनी मनपसंद शेप में कट कर सकते हैं। मैं इसे ट्रायंगल शेप में इस तरह कट कर रही हूँ। अब ये जो साइड से डो निकला है इसे हम हटा देंगे और ये देखिए इस तरह की थिकनेस इसकी होनी चाहिए। अब आपको क्या करना है, एक फॉक लेना है और उससे ना इस तरह इसमें होल्स बनाने हैं। आपको ना दोनों ही साइड इस तरीके के होल्स बना देने हैं। इस तरह जब आप इसे सेकेंगे ना तो ये फूलेगा नहीं। तो अब मैंने गैस पर तवा गरम करने रख दिया था और इस पर ना हमने अपने ये ट्रायंगल डाल दिया है और इसे एक तरफ से मीडियम फ्लेम पर थोड़ा सा सिकने देते हैं, उसके बाद पलट देंगे और इसके ऊपर ना हम एक साइड ऐसे बटर लगा देंगे। और अब देखिए हमें क्या करना है, इसे जिस साइड हमने बटर लगाया ना उस साइड अच्छे से सेक लेना है और दूसरी साइड इस तरह हल्की सिकी रहनी चाहिए। अब इसे तवे से हम हटा लेते हैं और दूसरा पीस भी इसी तरह सेक कर तैयार कर लेंगे। अब इसके ऊपर ना मैं टमाटो सॉस लगा रही हूँ। आप चाहे तो यहाँ पर पिज़्ज़ा सॉस या शेजवान चटनी सॉस जो आपको पसंद हो उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अब जो हमने टॉपिंग तैयार की थी वो हम इसके ऊपर लगाएंगे। बहुत अच्छे से आपको टॉपिंग लगा देनी है, अच्छे से इसे कवर कर देना है। और उसके बाद ना इसके ऊपर आपको यहाँ पर लगाना है चीज़। तो यहाँ पर मैं स्लाइस चीज़ का इस्तेमाल कर रही हूँ और आप चाहे तो इसके ऊपर चीज़ ग्रेट करके भी डाल सकते हैं। तो चीज़ लगाने के बाद ना आपको क्या करना है, इसके ऊपर थोड़ा सा चिली फ्लेक्स और ऑरिगेनो भी डाल देना है, जिससे इसका टेस्ट और भी बढ़ जाएगा।
और अब इसे सेकने के लिए हम चलते हैं तवे की तरफ। तो तवे को गर्म करने के बाद इसके ऊपर हल्का सा बटर या घी लगा दीजिए। और अब ना जो हमने अपना ट्रायंगल पिज़्ज़ा तैयार किया है उसे इसके ऊपर रख देंगे। फ्लेम एकदम लो रखेंगे और इसे ना हम ढक देंगे। लो फ्लेम पर लगभग एक डेढ़ मिनट के लिए इसे सिकने देना है। और अब देखिए यहाँ पर चीज़ जो है अच्छे से मेल्ट हो गया है, पूरी तरीके से हमारा ट्रायंगल पिज़्ज़ा है तैयार। ये बहुत ही टेस्टी और हेल्दी है क्योंकि हमने इसे गेहूं के आटे से तैयार किया है, कोई मैदा वगैरह यूज़ नहीं की है। जब भी बच्चे मार्केट का पिज़्ज़ा खाने की जिद करें या टिफ़िन में कुछ स्पेशल ले जाना चाहें तो आप ये रेसिपी बनाकर बच्चों को दीजिएगा, ये बच्चों को बहुत पसंद आएगी, ये बहुत ही टेस्टी बनती है और इसे बनाना तो कितना आसान है ये आप जान ही चुके हैं। रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक, कमेंट और शेयर करें।